नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए अब हम बात करते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक की, यानी कि हम किस पद की बात करने वाले हैं। हम बात करने जा रहे हैं जी की। क्या आपको याद है हमें जी कहाँ मिला था? तो जब हमने कहा कि इस पूरे विश्व में कोई भी दो पिंड जिनका द्रव्यमान हमने मान लीजिए कि m1 और m2 ले लिया, आप चाहिए तो इनका द्रव्यमान कैपिटल M और स्मॉल m भी ले सकते हैं। तो मान लीजिए कि ये है स्मॉल m और ये है कैपिटल M और इनके बीच की दूरी अगर हम कह दें कि d है, तो हमने क्या कहा कि इनके बीच में लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल किसके बराबर होगा? ये बराबर होगा G गुना M गुना M बटा इनके बीच की दूरी यानी कि d स्क्वायर के। अब हम इस वीडियो में किसको अध्ययन करने वाले हैं? हम अध्ययन करने वाले हैं इस सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का। तो अगर मैं इस गुरुत्वीय स्थिरांक के लिए एक सूत्र निकालने का प्रयास करूं तो आप देख सकते हैं कि बाकी पदों के रूप में हमें मिलेगा G बराबर F गुना D स्क्वायर बटा M गुना M। क्या आपको इसमें कोई भी दिक्कत है? नहीं। हमने G को इस सूत्र का मूल बिंदु बना लिया, मतलब इसका मान हम निकाल रहे हैं और बाकी सबको इस बराबर चिन्ह के दूसरी तरफ ले गए।
तो इससे हमें क्या पता चला कि अगर हम g का सूत्र देखें तो वो है F गुना डी स्क्वायर बटा m गुना m। और यहीं से हम एक चीज और कर सकते हैं कि g का मात्रक निकाल लें। तो अगर हम g के मात्रक की बात करें तो वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा बल का मात्रक। बल का मात्रक यानी कि न्यूटन गुना दूरी के वर्ग के मात्रक के बटा यहाँ पे आपको दोनों ही द्रव्यमान मिल रहे हैं। तो द्रव्यमान के लिए आपके पास क्या-क्या मात्रक हो गए? तो m का मात्रक किलोग्राम और दूसरे m के लिए फिर से किलोग्राम। तो इसको करने पर आपको मिलेगा कि g का जो मात्रक है वो है न्यूटन मीटर की घात दो और किलोग्राम की घात माइनस दो। तो परीक्षा के दृष्टिकोण से भी ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि g का सूत्र क्या है और g का मात्रक क्या है। इसके बाद आइए हम एक बार इस सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का असल मान निकालें पृथ्वी पर। तो अगर हम इसको कह रहे हैं कि ये सार्वत्रिक है, इसका आशय ये हुआ कि इसका मान कभी भी नहीं बदलना चाहता, बदलना चाहिए, और ये बात बिल्कुल सही है। तो अगर हम किन्हीं दो यहाँ पे द्रव्यमान ले लें और उनके बीच का बल माप लें, उनके बीच की दूरी माप लें और उनके अलग-अलग द्रव्यमान नाप लें, तो हम इस जी का मान निकाल सकते हैं। मतलब कि अगर हमें F पता हो जाए, D पता हो जाए, M और M पता हो जाए तो हम G निकाल लेंगे। अब देखिए, ऐसा करने के लिए हमने एक परिवेश किया और उस परिवेश में हमने क्या किया कि चंद्रमा और पृथ्वी को मान लिया। तो ये है चंद्रमा और चंद्रमा का और चंद्रमा का जो द्रव्यमान है वो हम एम एम से निरूपित कर लेते हैं और हमें पता है कि इसका मान है सात दशमलव चार गुना दस की घात बाईस किलोग्राम। साथ ही हम पृथ्वी का द्रव्यमान एम ई से निरूपित कर लेते हैं और इसका मान हमें पता है छह गुना दस की घात चौबीस किलोग्राम। इसके बाद हमें यह भी पता है कि चंद्रमा और पृथ्वी के दूर की या बीच की मैं कहूँ दूरी कितनी है, तीन दशमलव आठ चार गुना दस की घात आठ मीटर। और हमने ये ज्ञात कर लिया कि किसी भी क्षण इन दोनों ही यानी पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल होता है दो दशमलव शून्य दो गुना दस की घात बीस न्यूटन। अब जब इन मानों को रख करके मैंने जी की मान की गणना करी तो मुझे क्या मिला, दो दशमलव शून्य दो गुना दस की घात बीस, यानी कि एफ का मान, गुना डी के मान का वर्ग। तो तीन दशमलव आठ चार गुना दस की आठ आठ का वर्ग बटे एम, यानी कि सात दशमलव चार गुना दस की घात बाईस गुना छह दशमलव गुना दस की घात चौबीस। तो अगर मैं यहाँ पे दस की घातों की गणना कर लूं तो बीस धन सोलह माइनस बाईस माइनस चौबीस हो गया, और बाकी जो संख्याएं हैं इनका हम निकाल लेते हैं कि मान कितना आएगा। दो दशमलव शून्य दो गुना तीन दशमलव आठ चार का वर्ग, और इसे हम भाग देंगे सात दशमलव चार और छह से, तो हमारे पास आया शून्य दशमलव छह सात। तो शून्य दशमलव छह सात गुना ये, और अगर हम इसको हल करेंगे तो देखिए क्या होगा, तो आएगा शून्य दशमलव छह सात गुना दस की घात बीस और सोलह छत्तीस में से बारह गया चौदह, माइनस चौबीस करेंगे तो माइनस दस आएगा। और अगर हम इसको छह दशमलव सात लिख लें तो हमारे पास आ जाएगा दस की घात माइनस ग्यारह। और अगर हम इसकी मात्रक लिखें तो न्यूटन मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम स्क्वायर। तो ये बात आ गई है हमारे पास सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक की, जिसका हमने सूत्र और मान दोनों ही यहाँ पे निकाल के देख लिए।